अधिक नव नियुक्तों को नियुक्ती पत्र मिलने जा रहे हैं सर्व प्रथम मैं माननी अकार्मिक राज्यमंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंग जी से अनुरोध करती हूं कि वे अपने स्वागत संबोधन से कारिक्रम का शुबारम करें परमादर्निय प्रधानमंत्री जी रोजगार मेला की इस शंख्ला के अंतरगत हम चौथा अंक लेकर के आपके सामने में पस्तित है आपने कुछ समय पहले देश्वासियों से ये वादा किया था कि आप दस लाख सरकारी नौकरिया उपलम्द करवाएंगे और उसी वादे को निभाते हुए रोजगार मेला का ये सिलसला प्रारंभ हुगा आज भी इस कारिक्रम में आपका एक बटन दमाने के साथ ही इकत्तर हजार से अधिक न्युक्ति पत्र जारी कर दिये जाएंगे इनके लाबार्थी देश के भिन भिन राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों में फैले हुए है ये नुक्तिया भिन भिन पदों पर भिन भिन स्तर पर की जा रही है और ये न्युक्तियां भिन-भिन मंत्रालें भिन-भिन विभागों में की जा रही है जैसे के रक्षा मंत्राले, ग्रह मंत्राले, हायर एजूकेशन, डिफेंस, इत्यादी है इसके साथ ही रोजगार मिला के साथ एक नया आयाम जोड़ दिया गया मिशन कर्म योगी प्रारंभ यानि जो भी न्युक्ति पत्र प्राप्त करेंगे वो उमीदवार मिलने वाली जिम्मेवारी के अनुसार अपना शिक्षन प्रशिक्षन इस माध्यम से कर सके आज भी पिशली बार की तरहे देश भर्ते 45 स्थान इस कारिकरम से जुड़े हैं जो आपका संबोधन सुनने का इंदजार कर रहे हैं पुर्धान मंतरी जी जब बात रोजगार की होती है तो एक बात का उलेक करना जरूरी बन जाता है आपने देश को ये जागरूपता दी के रोजगार महज और मातर सरकारी नौकरी नहीं और आपने गत नौ वर्षों में अनेकों ऐसे अलग-अलग शेत्रों में विकल्प उपलब्द करवाए जिनके माध्यम्र से नौजवार बिना सरकारी नौकरी के भी अपनी रोजगार अपनी जीवी का सम्मान जनक ढंक से कमा सके उधारन के तौर पर आपने लाल के लिए से अवहान किया स्टार्टप इंडिया स्टेंड़ अप इंडिया और देखते ही देखते पीन सो चार दो से बढ़ करके स्टार्ट अपस की संकिया 90,000 का इंडेक्स में एक्तालीस पैदान का जंप लगाते हुए एक्यासी दरजे से चालीस दरजे पर जा पहुँचें आपने निचले मध्यम वर्ग के लोगों के लिए भी विकल्ब पैदा किये परधान मंतरी स्वानी जी योजना के तहत चार लाख वेंडर पार्टनर्स को लोन प्राप्थ हुए नौजवानों के लिए सरल लोन स्कीम मुध्रा योजना आपने प्रारंब की साथ सो करोड से अधिक राशी वित्रित हो चुकी है असी लाख सेल्फ हेल्फ ग्रुप इसके लावारती हैं और महत्पूर बात ये के सत्तर प्रत्शी शथ से अधिक इन में से महिलाएं हैं अरोमा मिशन पर्पल रेवलुशन बैंगनी करांटी के माध्यम से हजारों किसान लेवेंडर कर्टिवेशन एग्री स्टार्ट अप के माध्यम से अपनी रोजगार कमा रहे हैं अर्थ शास्त्रियों का ये कहना है कि इन्फरा स्ट्रक्चर डिवल्मेंट इस अ मेजर सोर्स अप जाब जेनरीशन आपने नाकेवल इन्फरा स्ट्रक्चर डिवल्मेंट की गती बढ़ाई उसको स्केलाव किया बलके उसकी रफ्तार तेस करने के लिए पी-एम गती शक्ती प्लैन आउट रोल आउट किया इसका परिणाम ये कि जहां दो हजार चौदा में ग्रामीन शेतर में प्रधान मंतरी ग्राम सड़क योजना के ठैट मातर तीन दिशमलव आठ लाख किलो मीटर सड़कों का निर्मार हुआ था वही नौ वर्षों में दुगना होकर है साथ लाख किलो मीटर तक जा पहले थे उन में तीन सव का इजाफा हुआ एड़ी रेट ऑफ वन यूनिवर्स्टी पर वीक यदि मेडिकल कॉलेजिस की बात करें तो सन दो हजार चौदा में एक सो पैंतालीस मेडिकल कॉलेज थे इस देश में उन में दो सो साथ यानि जितने सतर वर्ष में बने थे उस या तायाद के शितर में इन्फरस्ट्रक्चर को जो आपने बल दिया वो इस से जाहर है कि दो हजार चौदा से पहले इस देश में मातर चौरहतर सैवंटी फोर एरपोर्ट थे आज दुगने हो गए नौ वर्षों में एक सो सेंतालीस एरपोर्ट रेलवे की बात करें तो आज के दिन भी ग्यारा हजार से अधिक मकान प्रती दिन अवस्दन इस देश में निर्मानित हो रहे हैं मेट्रो रेल के सताइस प्रॉजेक्ट इस समय लग चुके हैं और इतना ही हैं प्रदार मतिरी जी आपने अनेकों नए शेत्रों में भी रोजगार के विकल्प खोले उनसे हमें परिच्चत करवाया हमें अवगत कराया जिस तरफ हमारा शाय इतना रुजान नहीं था अनुर्वर प्राइब मिस्टर सर यू इंटर्डूज़ अस टुदी टॉए इंडस्ट्री खिलोने बहुत बड़ी मात्रा में बाहर से आयात होते थे आईस्तिती ये है कि इंपोर्ट होने वाले टॉएज में साथ प्रतिशद कमी आई है और भारत से बाहर जाने वाले खिलोनों में साथ प्रतिशद एक्सपोर्ट बढ़ चुका है यू अलसो इंटर्डूज़ दी वर्ल्ड टू खादी खादी फोर फैशन खादी फोर निशन आज आज आप ही क देश में पहले भाहर से मुबाइल आते थे आज इंडिया वाना दी मेजर एक्सपोर्टर आफ मुबाइल चिप्स हमारे लिए गर्व की बात है जब अपनी सुरक्षा के लिए हम बाहर से लाए हुए थैयरों का इसमाल करते थे आज हमारा डिफैंस एक्सपोर्ट छे गु इनर्जी की मोहिम में भारत को एक एहम भूमी का भी देगा आंक्डे तो बहुत हैं लेकिन समय का अभाव हैं लेकिन ये आंक्डे देने भी जुरूरी थे क्योंकि वी लिव इन एविडेंस बेस्ट एरा बहुत समय ना लेते हुए मैं केवल इतना कहकर कि अपनी बात ना हो सका वो प्रधान मंत्री जी आप ने नौ वर्षों में कर दिखाया और वो इसलिए कि मोदी जी है तो मुम्किन है धन्यवाद धन्यवाद माननिय मंत्री जी रोजगार मेले की आज की कड़ी देश में तेजी से विकसित होते विश्वस्तरिय इंफ्रस्ट्रक्चर नागरिक सुईधाएं तता युवाओं के लिए निरंतर बढ़ते रोजगार के सुवसरों का संदेश लेकर आई है इसी संदेश को अभी तक पहुंचाने के लिए प्रस्तुत है एक लगू फिलिप आत्म निर्भरता की पटरी पर युवाश शक्ति के इंजन के साथ तेज कति से बढ़ता भारत आज वैश्विक प्लैट्फॉर्म पर विकास की अग्रिम पंक्ति में शामिल है माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के युवाश शक्ति को राश्ट्र शक्ति बनाने के संकल्प से स्टार्ट अप इंडिया, मेक इन इंडिया, स्किल इंडिया, MSME लीन जैसे कई अभ्यानों से देश में करोणों युवाओं के सुनहरे भविश्य का मार्ग प्रशस्त हुआ है इनसे रोजकार, निवेश और उद्यमिता के अनेक अवसर तो बने ही हैं साथ ही हमारे देश के युवाओं की आकांग्शाएं और सपने भी साकार हो रहे हैं रोजकार स्रिजन की आठ नौ वर्शों की सतत यात्रा में एक नया अध्याय जोडते हुए एक वर्श के भीतर दस लाख युवाओं को सरकारी नौकरी देने का कार्य प्रारंभ हो चुका है जिसके तहट पूरे देश में रोजकार मेलों का आयोजन कर प्रतिभाशाली युवाओं को पारदर्शी, निश्पक्ष और सरल प्रक्रिया से नियुक्तियां दी जा रही है भरती प्रक्रिया को पारदर्शी और समय बध्ध तरीके से पूरा करने के लिए UPSC, SSC, RRB और रज्य सरकार की भरती एजनसिया कार्य कर रही है नव नियुक्तों को रेल मंत्राले में अनेक पद जैसे असिस्टन्ट लोको पाइलेट, स्टेशन मास्टर, जूनियर, इंजीनियर, ट्रैक मेंटीनर, पॉइंट्समैन और टेक्नीशनों के साथ-साथ TTE, Commercial Clerk, इवं Booking Clerk, ग्रिह मंत्राले में सब इंस्पेक्टर, कॉंस्टिबल, स्वास्ति विभाग में डॉक्टर, नर्स, शिक्षा विभाग में अध्यापक, लेक्चरर सहित, अनेक विभागों में विभिन्न पदों पर पदस्थापित किया गया है नव नियुक्त युवा, न केवल अपने परिवार का गौरव बढ़ा रहे हैं, बलकि हर विभाग की कार्य कुशलता भी बढ़ा रहे हैं और नागरिकों को मिलने वाली सेवाओं के गुडवत्ता में लगातार सुधार हो रहा है 21 सदी के भारत के लिए मसबूत आधुने कनेक्टिविटी पर पिछले नौ वर्षों में अभूत पूर्व गती और स्तर पर काम हुआ है सडक, रेल, पोट, एरपोट, मास्ट ट्रांस्पोर्ट, वाटरवेज और लोजिस्टिक्स इंफ्रास्ट्रक्चर सभी पर PM गती शक्ती मास्टर प्लान के तहट तीवर गती से काम हो रहा है जहां युवा ट्रांस्पोर्ट सेक्टर के ट्रांस्फोर्मीशन की अगवाई कर रहे हैं और युनिट लोजिस्टिक्स कॉस्ट कम करने में एहम भूमिका निभा रहे हैं भारत के सबसे बड़े पबलिक इंप्लॉयर में से एक भारतीय रेल्वे रोजकार सुजन में एक महत्वा पूर्ण योगदान दे रही है आज के रोजकार मेले में लगभग सत्तर प्रतिशत युवाओं की नियुक्ति रेल्वे में ही हो रही है और इसके साथ ही साथ अन्य विभागों जैसे बैंक, पोस्ट, रक्षा, उच्च शिक्षा, ग्रह मंत्राले, स्वास्थे विभाग इत्यादी अनेक विभागों में भी हजारों युवाद नियुक्ति हो रहे हैं रोजगार मेले के माध्यम से राष्ट्र निर्माण की राह में युवाशक्ति के जुड़ने से टूरिजम से लेकर हुद्योग धंदी तक, लोजिस्टिक से लेकर कनेक्टिविटी तक, हर क्षेत्र में अपार संभावनाय और अवसर बनेंगे जिससे भारत फाइफ ट्रि रेमोट का बटन दबाकर नियुपति पत्रों के वितरन के इस राष्ट्र व्यापी अभियान का शुभारव करें मैं आदर्निय प्रधान मंत्री जी से अनुरोद करती हूं कि आज इस विशेश सुहवसर पर देश की युवा महाशक्ति एवं हम सभी का अपने शुब संदेश से मार्ग दर्शन प्रदान करें आज वैशाख्य का पावन पर्व है मैं सभी देश वास्यों को वैशाख्य की लख लख बधाईया देता हूँ उल्लास भरे इस्तिवहार में आज सत्तर हजार से जादा युवाओं को केंद्र सरकार के विबिन्द विभागों में सरकारी नोकरी मिली है आप सभी विवाओं को आपके परिवारजनों को बहुत बहुत बधाई आपके उजवल भविश्य के लिए अनेक अनेक शुप कामराएं साथियों विख्षिद भारत की संकल्प से सिद्धी के लिए हमारी सरकार युवाओं की प्रतिभाग और उर्जा को सही अवसर देने के लिए प्रतिबद्ध है केंद्र सरकार के साथ ही गुजरात से लेकर असम तक उत्तरपदेश से लेकर के महराष्ट तक एंडिये और भाजपा शासिद राज्यों में सरकारी नौकरी देने की प्रक्रियां तेज गती से चल रही है कल ही मध्यप्रदेश में बाईस हजार से जादा सिक्षकों को नियुक्ति पत्रस्वा पे गए ये राष्ट्रिय रोजगार मेला भी युवाओं के प्रती हमारे कमिट्मेंट का प्रमान है साथ क्यों आज भारत दुनिया की सबसे तेज रपसार से आगे बढ़दे वाली अर्थ बवस्ता है पूरी दुनिया कोविड के बाद मंदी से जूज रही है ज्यादा तर देशों की अर्थ बवस्ता लगातार गिर्ती चली जा रही है लेकिन इन सब के बीश भारत को दुनिया एक ब्राइड स्पॉर्ड के तौर पर देख रही है आज का नया भारत अब जिस नई नीती और रणनीती पर चल रहा है उसने देश में नई संभावनाओं और नए अवसरों के द्वार खोल दिये है एक समय था जब भारत टेकनोलोजी हो या इंफ्रास्रक्चर एक प्रकार से रियक्टिव एप्रोच के साथ काम करता था बस रियक करना 2014 के बाद से भारत दे प्रो एक्टिव एप्रोच अपनाई है इसका नतीज़ ये हुआ है कि 21 सदी का ये तीसरा दसक रोजगार और स्वरोजगार के वो अवसर पैदा कर रहा है जिनकी पहले कलपना भी नहीं की जा सकती थी आज युआओं के सामने कई ऐसे सेक्टर्स खुल गए हैं जो दस साल पहले उपलब्द तक नहीं थे हमारे सामने स्टार्ट अप्स का उदारण है स्टार्ट अप्स को लेकर आज भारत के युवाओं में जवर्जस उत्सा है एक रिपोर्ट के मुताबिक स्टार्ट अप्स ने 40 लाग से जादा डायरेक्ट और इंडायरेक्ट जॉब तयार की है इसी तरह ड्रोन इंडिस्ट्री है आज एगरिज कल्चर हो या डिफेंस सेक्टर इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़े सर्वे हो या फिर स्वामित्व योजना ड्रोन की मांग लगातार बढ़ती जा रही है इसलिए बहुत सारे युवा ड्रोन मैंडिफेक्टरिंग ड्रोन फ्लाइं से जुड़ रहे हैं आपने ये भी देखा है कि बीते आठ नव वर्षों में कैसे देश के स्पॉर्ट सेक्टर का काया कल्प हो गया है आज देश भर में नए स्टेडियम तयार हो रहे हैं नई एकेडेमी तयार हो रही है इनमें कोच, टेक्नीशन, सपोर्ट, स्टाप की जरुरत पड़ रही है देश में स्पोर्ट का बजेट दो गुना होने से भी युवाओं के लिए नए मोके बन रहे हैं साथियों, आत्म निर्भर भारत अभियान की सोच और एप्रोच सिर्फ स्वदेशी अपनाने और वोकल फ़र लोकल से कहीं जादा है यह सिमित दाइरवाला मामला नहीं है आत्म निर्भर भारत अभियान गाउं से लेकर शहरों तक भारत में रोजगार के करोणों नए आउसर पैदा करने वारा अभियान है आज आधुनिक सेटिलाइट से लेकर सेमी हाइस्पीड ट्रेन तक भारत में ही तयार हो रही है बिते आठ नव वर्सों में देश में तीस हजार से जादा नए और सुरक्षित LHB कोचिज बनाए गए है इनके निर्मान में जो हजारों टन स्टील लगा है अलग अलग प्रकार के प्रोडक्स लगे हैं उन्होंने पूरी सप्लाई चेन में रोजगार के हजारों नए अवसर बनाए हैं मैं आपको भारत की टॉइ इंडस्ट्री का भी उधान दूँगा अभी जितन्द सिंग जी ने उसका उलेक भी किया दसकों तक भारत के बच्चे विदेशों से इंपोर्ट किये गिए खिलोनों से खिलते रहें ना तो उनकी क्वालिटी अच्छी थी ना ही वो भारतिये बच्चों को ध्यान में रखकर बनाए जाते थे लेकिन कभी किसी ने इस पर ध्यान नहीं दिया हमने आयात होने वाले खिलानों के लिए क्वालिटी परामेटर तै किये और अपनी स्वदेसी इंडस्ट्री को बढ़ावा देना शुरू किया तीन-चार वर्ष में ही टॉय इंडस्ट्री का काया कल्प हो गया और इससे रोजगार के अनेकों नए अवसर तैयार हुए है हमारे देश में दसकों तक यह एप्रोज भी हावी रही कि डिफेंस इक्विपेंट सिर्फ आयात किये जा सकते हैं बार से ही ला सकते हैं हम अपने देश के मेनिफेक्टरर्स पर ही उतना भरोसा नहीं करते थे हमारी सरकार ने इस एप्रोच को भी बदल डाला हमारी सेनाव ने तीन सो से जादा ऐसे साजो सावान और हतियारों की लिस्ट तजार की है जो अग भारत में ही बनाए जाएंगे भारतिये इंडस्ट्री से ही खरीदे जाएंगे आज भारत पंद्रा हजार करोड के डिफेंस इक्विपेंट विदेशों में निरियात कर रहा है इससे रोजगार के हजारों अवसर तयार हुए है साथियों आपको एक और बात कभी भी भूलनी नहीं चाहिए जब देश ने 2014 में हमें सेवा का अवसर दिया तब भारत में बिकने वाले जादातर मोबाइल फोन विदेशों से आयात किये जाते थे हमने लोकल प्रोड़क्शन बढ़ाने के लिए इंसेंटिव दिये अगर आज भी 2014 से पहले वाली स्थिती होती तो फोरेन एक्षेंज पर हमारे लाखों करोर रुपिये खर्च हो गए होते लेकिन अब हम ना सिर्फ घरेलू जरौतों को पुरा कर रहे हैं बलकि मोबाइल फोन का निर्याद भी कर रहे हैं दुनिया के देशों में पहुंत रहा है इससे भी रोजगार के हजारों नए अवसर बने हैं साथियों एंप्लोइमेंट जनरेशन का एक और पक्षा है और वो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्स में सरकार द्वारा किया गया इंवेस्ट्मेंट हमारी सरकार इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्स में तेज रप्तार के लिए जानी जाती है जब सरकार केपिटल एक्सपेंडिचर पर खर्च करती है तो बड़े पैमाने पर इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे रोड रेलवे पोर्ड नई इमारते बहुत सी प्रकार की चीज़े तया हो जाती है इंफ्रास्ट्रक्चर निर्माण में इंजीनियर, टेक्नीश्टियन, एकाउंटेंट, स्रमीक हर प्रकार के उसमें तरह तरह के इक्विप्मेंट, स्टील, सिमेंट ऐसी भाती-भाती की चीज़ों की जुरुत पढ़ती है हमारी सरकार के दवरान, पिछले आठ नव वर्षों में, केपिटल एक्ष्पेंडिचर में, चार गुना बढ़ोत्री हुई है इससे, रोजगार के नए आउसर और लोगों की आए, दोनों में वृद्धि हुई है मैं आपको भारतिय रेलिवे का उधान देता हूँ 2014 से पहले, साथ दसकों में, बीस हजार किलोमेटर के आसपास, रेलिवे लाइनों का इलेक्ट्रिफिकेशन हुआ था पिछले नव वर्षों में, हमने करीब करीब, 40,000 किलोमेटर रेल लाइनों का इलेक्ट्रिफिकेशन पूरा किया है 2014 से पहले, एक महिने में, सिर्फ 600, 600 मिटर नई मेटर लाइन बनाई जाते हैं, 600 मिटर आज हम हर महिने लगबग, 6 किलोमेटर की नई मेटर लाइन बना रहे हैं, तब हिसाब मिटर में होता था, आज हिसाब किलोमेटर में हो रहा है 2014 में देश में 70 से भी कम जिलों में 70 से भी कम 70 से भी कम जिलों में गैस नेटवर का विस्तार हुआ था आज ये संख्या बढ़कर 630 जिले तक पहुँच गई है कहां 70 जिले और कहां 630 जिले 2014 तक ग्रामीनी लाकों में सडकों की लंबाई भी 4 लाख किलोमेटर से कम थी आज ये आंकड़ा भी बढ़कर 7 7 लाख किलोमेटर से ज़्यादा हो चुका है आप अंदाजा लगा सकते हैं कि जब गाउं में सडक पहुंती है तो उसका क्या क्या प्रभाव होता है इससे पूरे इकोसिस्टिम में तेज गती से रोजगार का स्रजन होने लगता है साथियों ऐसे ही काम देश के एवियेशन सेक्टर में हुआ है दो हजार चौदा तक देश में सेवन्टी फोर एरपोर्ट थे आज इनकी संख्या 148 हो गई है हम सभी जानते हैं कि एरपोर्ट ऑपरेशन्स में कितने जादा स्टाप की जरुद पड़ती है आप अनुमान लगा सकते हैं कि इतने नए एरपोर्ट ने भी देश में हजारों नए अवसर तयार किये है और आपने देखा है कि हाली में एर इंडिया ने रिकॉर्ड संख्या में नए हवाई जाहाज खरिदने का ओरडर दिया है कई और भारतिये कंपनियां भी इसी तयारी में है यानि आने वाले दिनों में इस सक्टर में केटरिंग से लेकर इन फ्लाइट सर्विसिस तक मेंटेनंस से लेकर ओन ग्राउंड हैंडलिंग तक बड़ी संख्या में नए अवसर तयार होंगे ऐसी ही प्रगती हमारे पोर्ट सेक्टर में भी हो रही है समुद्री तर्ट का जो विकास हो रहा है हमारे पोर्ट जो डेवलप हो रहे हैं आज हमारे पोर्ट पर पहले की तुलना में कार्गो हैंडलिंग दो गुनी हो चुकी है और इसमें लगने वाला समय अब आधा रह गया है इस बड़े बड़लाओं ने पोर्ट सेक्टर में भी बड़ी तादाद में नए अवसर तयार किये हैं साथियों देश का हेल्ट सेक्टर भी एम्प्लोइमेंट जनरेशन का बहतरीन उधारन बन रहा है 2014 में भारत में 400 से भी कम मेडिकल कॉलेज थे आज 660 मेडिकल कॉलेज है 2014 में अंडर ग्रेजुएट मेडिकल सीटों की संख्या करीब 50,000 थी आज एक लाग से जादा सीट उपलब्द है आज पहले के मुकाबले दो गुनी संख्या में डॉक्टर परिशाएं पास करके तयार हो रहे हैं आईश्मान भारत योजना की वज़े से देश में अनेकों नए अस्पताल और क्लीनिक बने हैं यानि इंफ्रास्ट्रेक्टर का हर प्रोजेक्ट रोजगार और स्वरोजगार उसमें बड़ोतरी सिनिस्षित कर रहा है साथियों ग्रामीर अर्थववस्ता को गती देने के लिए सरकार जो एपियोंस बना रही है सेलफेट गुरुस को लाखो करोन की मदद दे रही है स्टोरेज केपिसिट का विस्तार कर रही है उसे गाउं के विवाओं के लिए अपने गाउं में ही रोजगार के अवसर बन रहे हैं 2014 के बाद से देश में 3 लाख से जादा नए कॉमन सर्विस सेंटर्स बने हैं 2014 के बाद से देश के गाउं में 6 लाख किलोमिटर से जादा ऑप्टिकल फाइबर बिछाया गया है 2014 के बाद से देश में 3 करोड से जादा गर गरीबों को बना कर दिये गए हैं इन में से दाई करोड से जादा अगर गाउं में बने हैं बीते वर्षों में गाउं में दस करोड से जादा सवचाल रहे हैं डेड़ लाख से जादा हेल्थ और वेलनेस सेंटर्स हजारों नए पंचायद भवन इन सभी निर्मान कारियों ने गाउं में लाखों युवाओं को काम दिया है रोजगार दिया है आज जिस तरह एग्रिकल्टर सेक्टर में फार्म मेकनाजेशन तेजी से बढ़ा है उससे भी गाउं में रोजगार के नए मौके बन रहे हैं साथियों आज भारत जिस तरह से अपने लगूत योगों की हैंड होल्डिंग कर रहा है अपने यहां एंट्रेप्रिनर्शिप को बढ़ावा दे रहा है इससे बड़ी संख्या में रोजगार का निर्मान सुनिस्चित हो जाता है हाली में प्रधान मंत्री मुद्रा योजना ने आठ वर्ष पूरे किये इन आठ वर्षों में मुद्रा योजना के तहत बिना बैंक गारंटी 23 लाग करोड रुपिय का लोन दिया गया है इस में से सत्तर प्रतिशन लोन महिलाओं को मिला है इस योजना ने आठ करोड नए एंट्रप्रनर्स तयार किये हैं यानि यह वो लोग हैं जिन्होंने मुद्रा योजना की मदद से पहली बार अपना कोई काम का शुरू किया है मुद्रा योजना की सफलता ने देश के करोड लोगों को स्वरोजगार के लिए होसला दिया है नई दिशा दिखाई है और मैं साथ जो आपको एक और बात बताना चाहता हूँ ग्रास्रूट लेवल पर एकोनोमी की ताकत बढ़ाने में माइक्रो फाइनास का कितना महत्व होता है माइक्रो फाइनास कितनी बड़ी शक्ति बन करके उभरता है यह हमने इन आट नव साल में देखा है बड़े बड़े अपने आपको माहरती मानने वाले बड़े बड़े अर्थ सास्तर के पंडित मानने वाले और बड़े बड़े माले तुजारों को वो फोन करकरके लोन देने वाज के आदत वाने लोग पहले कभी भी माइक्रो फाइनास की ताकत को नहीं समझ पाए आज भी आज भी यह लोग माइक्रो फाइनास का मजाक उड़ा रहे हैं इनको देश के सामान्य नानकिकी के सामार्थ का समझी नहीं है साथ क्यों आज जिन लोगों को नियुक्ति पत्र मिला है उन्हें में विशेश तोर पर कुछ सुझाव अवश्य देना चाहता हूँ आप में से कुछ लोग रेल्वे तो कुछ लोग सिक्षाक्षेत्र से जूड रहे हैं कुछ लोगों को बैंकों में अपनी सेवाय देने का आउसर मिल रहा है यह आपके लिए देश के विकास में योगदान देने का आउसर है देश दो हजार सैतालिस में 2047 में जब आज जादी के सो साल मनाएगा विक्सीद भारत बनने का लक्ष लेकर आगे बढ़ रहा है और मैं जानता हूँ आज आपकी जो उमर है यह आपके लिए सच्चे अर्थ में अम्रितकाल है आपके जीवन का यह 25 वर्ष देश एकदम से तेज गती से आगे बढ़ने वाला माहोल वाला है और उसमें आप योगदान दे जा रहे हैं आप कल्पना कर सकते हैं कितने उत्तम कालखन बहें कितने उत्तम अवसर के साथ देश को आगे बढ़ाने के लिए आज आपके कंधों पर आप नई जिम्मेबारी ले रहे हैं आपका एक एक कदम आपके समय की एक एक पल देश को तेज गती से विक्सित भारत बनाने में काम आने वाली है हाज आप एक सरकारी कर्मचारी के तौर पर अपने यात्रा बले शुरू कर रहे हैं इस यात्रा में हमेशा उन बातों को याद रखना चाहिए और हमेशा अपने आपको एक सामान्य नागरिक के तौर पर आप पिछले 5 साल से 10 साल से जब से समझने लगे हैं क्या का मैसूस करते थे सरकार का कौन सा वहवार आपको अखरता था सरकार का कौन सा वहवार आपको अच्छा लगता था आप भी ये जरूर मन में मानिये कि जो बुरे अनुभव आपको आए हैं आपके रहते हुए किसी भी देश के नागरी को बुरा अनुभव नहीं आने देंगे जो आपको बिती होगी आपके कारण किसी को नहीं बितेगी यही बहुत बड़ी सेवा है अब या आपकी जिम्मेदारी है कि सरकारी सेवा में आने के बाद दूसरों की उन उम्मीदों को आप पूरा करें अपने आपको योग बनाएं आप मेंसे हर कोई किसी ना किसी रूप में अपने कार्य से सामान्य मानवी के जीवन को प्रभावित भी कर सकता है प्रेरित भी कर सकता है उसको निराशा की गर्थ में डूपते हुए बचा भी सकता है इससे बड़ा मानवता का क्या काम हो सकता है साथियों आपकी कोशिस होनी चाहिए कि आपके कार्य का सकाराग्वत प्रफाव हो आपके काम से सामान्य मानवी का जीवन बहतर हो व्यवस्ताओं पर उसका विश्वास बढ़ना चाहिए मेरा आप सबसे एक और आग्रह है आप समने कड़ी मेहनत से ये सभलता हासिर की है लेकिन सरकारी नोकरी पाने के बाद भी सिखने की प्रक्रिया को रुकने ना दे कुछ नया जानने नया सिखने का स्वभाव कि आपके कार्यों और व्यक्तित्व दोनों में प्रभाव जगाएगा कि ओनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म कि आई गॉट कर्मयोगी से जुड़कर आप अपने स्कील को अप्ग्रेड कर सकते हैं और साथियों मैं तो मेरे लिए हमेशा कहता हूं मैं मेरे भीतर के विद्यार्थी को कभी मरने नहीं देता हूं मैं बड़ा विद्वान हूं मुझे सब आता है सब मैं सीख चुका हूं ऐसा भ्रह्म ले करके न मैं पैदा हूं आऊं न काम करता हूं मैं हमेशा अपने आपको एक विद्यार्थी मानता हूं हर किसी से सीखने का प्रयास करता हूं आप भी अपने भीतर के विद्यार्थी को जिन्दा रखना कुछ न कुछ नया सिखने की कोशिश करते रहना वो जीवन के नए नए द्वार खोल देगा साथियों फिर एक बार वैशाहिक की का पावन पर्व हो जीवन का नया आरंब हो इससे बढ़कर के क्या अवसर हो सकता है आप सभी के उजवल भविश के लिए पुना बहुत बहुत शुब कामना है एक बार फिर आप सब को बहुत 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 बदाई